अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel tasty food and spice. आज मैं आपके लिए कीमे की एक और रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है keema matar का salan, जो बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसको ट्राई करिएगा तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले एक अदद देगचे के अंदर हमने वन कप ऑयल शामिल कर देना है। चूल्हे की फ्लेम को ऑन कर लें। जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म होना शुरू हो जाए तो इसके अंदर हमने अपना गरम मसाला, साबुत गरम मसाला ऐड कर देना है, जिसमें दो से तीन अदद दालचीनी के टुकड़े हैं, दो अदद बड़ी इलायची हैं और दो ही अदद लौंग हैं, ये शामिल कर देने हैं। ऑयल के अंदर चंद सेकंड इसको फ्राई होने दें। कुछ ही सेकंड्स के बाद इसमें दो बड़ी प्याज जो है वो मैंने चॉप कर ली हुई है बारीक बारीक, वो इसके अंदर शामिल कर देनी है और इसको भी हमने ऑयल के अंदर एक मिनट तक फ्राई करना है। जैसे ही इसका कलर पिंक होने लगे, देखें देख, इसका कलर जो है वो पिंक होना शुरू हो चुका है। इसका मतलब है हमारी प्याज जो है वो थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है। अब हमने इसके अंदर इस स्टेज पर अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर देना है। टू टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट इसके अंदर शामिल करके उसको भी हमने ऑयल के अंदर हल्का सा फ्राई करना है ताकि अदरक और लहसुन की खुशबू जो है वो हमारे मसाले के अंदर आ जाए। जैसे ही ये फ्राई होना शुरू हो जाए तो इसके अंदर मैंने बीफ का कीमा जो है वो वन के जी डाल दिया है। बीफ की जगह पे अगर आप मटन यूज़ करना चाहते हैं तो आप मटन का कीमा इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस सेम प्रोसीजर यही होगा, बस आप बीफ के कीमे को हटाकर मटन का कीमा इस्तेमाल कर लें। थोड़ी देर इसको हम ऑयल के अंदर फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। देखें हमारे कीमे का कलर जो है चेंज हो चुका है। अब हमने इसके अंदर अपने स्पाइसेस ऐड करने हैं। थोड़ी देर ऑयल और मसालों के अंदर कीमे को फ्राई करने से इसकी जो स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है, इसलिए थोड़ा देर इसको फ्राई करना होता है। अब इसके अंदर हाफ टी स्पून हमने हल्दी ऐड कर दी है। टू टेबल स्पून भर के इसमें लाल मिर्च का पाउडर शामिल किया है। मिर्चें आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी डाल सकते हैं।
वन टेबल स्पून इसमें नमक जाएगा। वन टेबल स्पून भर के इसमें धनिया पाउडर जाएगा, जिसको मैंने पहले भून लिया था। तीन अदद बड़े साइज़ के टमाटर हैं, उनको मैंने चॉपर में डालकर अच्छी तरह से चॉपराइज कर लिया था, वो शामिल कर देने हैं। अगर आपके पास चॉपर मौजूद नहीं है तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, आप इसको सिंपल नाइफ़ की मदद से काट कर शामिल कर दें। थोड़ी देर तक कीमे को तमाम स्पाइसेस के साथ फ्राई करना है। देखिए थोड़ी देर के बाद कितना अच्छा सा कलर भी आना शुरू हो चुका है। अब इस स्टेज पे इसके अंदर वन ग्लास पानी का शामिल कर देना है। पानी शामिल करने के बाद इसको हम थोड़ी देर के लिए दम पर रख देंगे ताकि हमारा कीमा और जो मसाले हैं वो अच्छी तरह से पक जाएं। पंद्रह से बीस मिनट तक आपने इसको दम पे कवर करके छोड़ देना है। मीडियम टू लो फ्लेम कर देनी है चूल्हे की। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप चेक करें, ऑयल भी हमारा ऊपर आ चुका है और कीमे को भी आप चेक करेंगे तो वो भी इस स्टेज पर गला हुआ होगा। अब हमने इसके अंदर वन कप मेरे पास मटर थे, वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। मटर को बॉयल नहीं करना, सिंपल आपने ऐसे के ऐसे ही मटर शामिल कर देने हैं। मटरों के साथ कीमे को भी अच्छी तरह से फ्राई करें। नाइन्टी परसेंट तक आपका कीमा जो है वो गल जाना चाहिए, बाकी का टेन परसेंट जो है वो आपका मटरों के साथ गल जाएगा। अब इसके अंदर मैंने वन पोटैटो को थोड़े से मोटे चंक्स में काट कर वो भी शामिल कर दिया है। पोटैटोज़ ऑप्शनल हैं, अगर आप डालना चाहें तो डाल दें, वरना इसको स्किप कर लें। पोटैटोज़ जो हैं वो बच्चों के फेवरेट हैं, इसीलिए मैंने शामिल किए हैं। वन टेबल स्पून इसमें ज़ीरा पाउडर जाएगा। ज़ीरा पाउडर पहले इसलिए शामिल नहीं किया क्योंकि इससे कीमे का कलर जो है वो थोड़ा सा ब्लैक हो जाएगा, इसलिए अभी डाला है। हाफ कप इसमें पानी का शामिल करके इसको थोड़ी देर के लिए कवर करके छोड़ दें। तकरीबन पाँच मिनट कवर करके छोड़ दें ताकि मटर अच्छी तरह से गल जाएं। पाँच मिनट के बाद कवर हटाकर देख लें, अगर तो कीमा और आलू जो है और मटर अच्छी तरह से गल चुके हैं तो फिर आपका कीमा रेडी हो चुका है। अगर थोड़ी सी कसर रह चुकी है तो इसको मज़ीद पाँच मिनट और कवर करके छोड़ दें। लेकिन यहाँ पर मेरा कीमा और मटर जो है वो रेडी हो चुके हैं, इसलिए मैं इसके ऊपर धनिया, अदरक और सब्ज़ मिर्चें स्प्रिंकल कर रही हूँ। गार्निश करें, थोड़ी सी काली मिर्च और गरम मसाला भी ऊपर से छिड़क दें, मिक्स करें। चले माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा हमारा टेस्टी सा keema matar का salan जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसको हम सर्व करते हैं। एक प्यारी सी प्लेट लेंगे और उसके अंदर अपना कीमा डाल देंगे।
देखिए माशाल्लाह से कितना खूबसूरत कीमा हमारा रेडी हो चुका है, जो बेसिक मसालों के साथ हमने रेडी किया है, जो घर के अंदर मौजूद होते हैं। कोई भी चीज़ आपको बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस कीमा आपके पास मौजूद होना चाहिए, जिससे आप बड़ा ही मज़ेदार टेस्टी सा salan रेडी कर सकती हैं। इसको आप पराठे के साथ खाएं या रोगनी नान के साथ खाएं, दोनों ही सूरतों में बहुत ही मज़े का लगेगा। सो गाइज़, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी करें। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगली रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।